नमस्कार, RS Annapurna kitchen में आपका स्वागत है। आज हम kacche kele ki sabji बनाएंगे, तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने छः केले लेकर इसे छीलकर इस तरह छोटे-छोटे टुकड़ों में गोल-गोल पीस में काट लिया है और काटते समय हमने इसे पानी में रखा है। छीलने के बाद में भी पानी में रखें, वरना ये काला हो जाएगा। अब हम इसका पानी निकाल लेंगे। कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गर्म कर लिया है, उसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई। जब एक क्रैकल हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे दो पिंच हींग, बारीक कटा हुआ लहसुन, चार पाँच कलियाँ बारीक काट के डाल दी है। अब डाल देंगे आधा इंच अदरक और एक छोटा साइज का प्याज, चार पाँच हरी मिर्च और कुछ कड़ी पत्ते। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम केले डाल देंगे। केले को हमने पानी से अच्छी तरह छानकर निकाल लिया है। अब इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। वन फोर्थ छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच आमचूर पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और इसे भी हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप एक बार ज़रूर इस तरह सब्ज़ी बना के ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। तो अब इसे हम ढक देते हैं और बीच-बीच में चलाते रहेंगे, क्योंकि हमने इसमें पानी नहीं डाला है और गैस का फ्लेम लो रखकर ही हम सब्ज़ी पकाएंगे। इसमें हमने पानी नहीं डाला है, इसकी वजह से सब्ज़ी नीचे लग सकती है, इसलिए हमें इसे बीच-बीच में चलाते हुए पकाना है। तो देखिए हम इस तरह बीच-बीच में इसे चलाते हुए पका लेंगे। अब देखिए केला हमारा अच्छी तरह गल चुका है, ये सब्ज़ी बनके तैयार है। धनिया पत्ती डाल देते हैं और इसे एक बार फिर से मिक्स कर देंगे। ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार हुई है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।